Ayodhya में नवरात्रि के अंतिम दिन भव्य तरीके से जश्न मनाने की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। नवरात्रि का अंतिम दिन रामलला के जन्मोत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। राम जन्मभूमि ट्रस्ट ने रामलला के अस्थाई मंदिर में अंतिम बार मनाए जा रहे जन्मोत्सव को ऐतिहासिक बनाने की खास तैयारियां की हैं। पूरे मंदिर परिसर को फूलों से सजाया गया है। हर रोज भगवान की मूर्तियों को नए कपड़े पहनाए जा रहे हैं। मंदिर के पुजारी सत्येंद्र दास ने बताया कि गुरुवार को जन्मोत्सव पड़ने के कारण भगवान को पीले रंग के कपड़े पहनाए जाएंगे।
मंदिर सजाए गए हैं और साथ साथ जो चूँकि गुरुवार का दिन है, उस दिन पीले वस्त्र को धारण कराए जाएंगे और कराए गए हैं और साथ साथ प्रसाद का जो वितरण है वह अच्छी प्रकार से बन कर के तैयार हो गया है और उसको भोग लगेगा और वह प्रसाद जो है भक्तों के बीच में वितरण किया जाएगा। इसमें बड़े ही भव्य दिव्य रूप से इस वर्ष रामलला का जन्मोत्सव मनाया जा रहा है।
राम जन्मोत्सव के दिन श्रद्धालुओं में प्रसाद बांटने के लिए 12 क्विंटल से ज्यादा पंजीरी बनाई गई है। अनुमान के मुताबिक एक लाख से ज्यादा श्रद्धालु मंदिर के दर्शन करेंगे, जिन्हें प्रसाद बांटा जाएगा। सीताराम यादव पिछले 60 सालों से प्रसाद बना रहे हैं। वो अस्थायी मंदिर में अंतिम जन्मोत्सव के मौके पर प्रसाद बनाने को अपना सौभाग्य मानते हैं।
बारह कुंटल लगभग पक बना रहे हैं पंजीरी। अब पिछले साल बराबर ढाई कुंटल दो कुंटल जाता था हमेशा। अब की विशेष उत्सव की वजह से बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा। इससे प्रसाद भी काफ़ी वितरण होगा। लाख डेढ़ लाख श्रद्धालुओं के लिए पैकेट बनेगा।
इस साल प्रसाद के रूप में चरणामृत के अलावा रामदाना सिंघाड़े के आटे की पंजीरी, धनिया की पंजीरी, सूखे मेवे, मौसमी फल और मिठाइयां श्रद्धालुओं में बांटी जाएंगी। देसी घी में बने प्रसाद में मिश्री, चीनी और गरी के बुरादे का इस्तेमाल किया जाएगा।
धनिया और गुड़ और रामदाने का पंजीरी विशेष रूप से तैयार हो रही है, जो कि उनको और चरणामृत जो सबको उपलब्ध कराया जाए।
श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के कैंप कार्यालय प्रभारी प्रकाश गुप्ता ने बताया कि इस साल रामलला के जन्मोत्सव के मौके पर लाखों लोगों के आने की उम्मीद है। ट्रस्ट की कोशिश हर श्रद्धालु को प्रसाद देने की होगी। राम जन्मोत्सव के मौके पर धूमधाम से पूजा के अलावा कई कार्यक्रमों के आयोजन की तैयारियां हैं।